Himachal प्रदेश BJP के अध्यक्ष सुरेश कश्यप से हमारे संवाददाता सुनील परमार ने खास बातचीत की। सुरेश कश्यप ने 31 मई को PM Modi की होने वाली रैली को लेकर जानकारी दी।
केंद्र सरकार के आठ साल का कार्यकाल पूर्ण होने पर सबसे पहले Himachal प्रदेश देवभूमि में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं और उनका पहले से ही Himachal प्रदेश से खास लगाव रहा है। Himachal प्रदेश को वो अपना दूसरा घर मानते हैं। आइए जानते हैं उनके 31 तारीख के कार्यक्रम को लेकर Himachal प्रदेश भाजपा कितनी तैयार है। इस तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Himachal प्रदेश अध्यक्ष भाजपा सुरेश कश्यप जी, जो कि सांसद भी हैं। प्रदेश सरकार द्वारा ये आयोजित कार्यक्रम है, भाजपा कितनी तैयार है, कितने लोग यहाँ पे जो है एकत्रित होंगे, क्योंकि उनका भाषण सुनने के लिए तो सभी आतुर रहते हैं।
Himachal प्रदेश का यह सौभाग्य है, हमारा यह सौभाग्य है कि केंद्र सरकार के आठ वर्ष पूरे होने के अवसर पर दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता श्री नरेंद्र मोदी जी, जो कि पूर्व में Himachal प्रदेश के प्रभारी रह चुके हैं और Himachal प्रदेश के कोने-कोने से वाकिफ हैं, लंबे समय तक उन्होंने Himachal प्रदेश में प्रवास किया और एक महान शख्सियत Himachal पधार रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं उनका अभिनंदन, स्वागत और आभार भी प्रकट करना चाहूँगा कि आठ वर्ष का कार्यकाल पूर्ण होने के ऊपर उन्होंने Himachal प्रदेश को चुना है। ये Himachal प्रदेश के लिए गौरव की बात है, गर्व की बात है। जहाँ तक कार्यक्रम की बात है, रिज मैदान के ऊपर कार्यक्रम होगा, भव्य कार्यक्रम होगा। बहुत बड़ी संख्या में कार्यकर्ता और लाभार्थी, क्योंकि ये सरकारी कार्यक्रम है इसलिए प्रदेश के कोने-कोने से लाभार्थी यहाँ पर पहुँचेंगे। पचास हजार का लक्ष्य हमने रखा है और मैं समझता हूँ कि एक बहुत बढ़िया कार्यक्रम रहने वाला है।
भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा Himachal से संबंधित है, युवा खेल मंत्री तथा सूचना प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर Himachal से हैं, तो और कौन-कौन यहाँ पे शिरकत कर सकते हैं?
देखिए, जहाँ तक आने वाले जो हमारे मंत्रीगण हैं उनमें अभी तक माननीय अनुराग ठाकुर जी, जो केंद्रीय सूचना प्रसारण युवा एवं खेल मंत्री हैं, वो आ रहे हैं। इसके अलावा अन्य मंत्रीगण भी आएंगे, जिसकी जैसे ही सूचना आएगी हम आपको उसके बारे में बताएंगे। ये सौभाग्य है कि Himachal प्रदेश को मौका मिला है और ऐतिहासिक शहर शिमला और ऐतिहासिक रिज का मैदान माननीय प्रधानमंत्री जी के कार्यक्रम का साक्षी बनेगा, उसका गवाह बनेगा।
तो ये थे हमारे साथ सुरेश कश्यप, Himachal प्रदेश शिमला लोकसभा सांसद तथा Himachal प्रदेश भाजपा प्रदेश अध्यक्ष, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि मोदी जी का जिस तरह से खासा लगाव Himachal प्रदेश के साथ सदैव रहा है और उसी के चलते जो है वो देश के प्रधानमंत्री ने आठ साल का केंद्र का कार्यकाल पूर्ण होने पर सबसे पहले Himachal प्रदेश को चुना और शिमला के ऐतिहासिक रिज मैदान से ही पूरे देश को वो संबोधित करेंगे अपने आठ साल के कार्यकाल के उपलक्ष्य में, जिसमें जो है वो देश के और अन्य राज्यों के जो है तमाम मुख्यमंत्री मौजूद रहेंगे। चौधरी के साथ Sunil Parmar, MHN prime, Shimla.